let's see this question in this question we have given उने को given है z की पार 4 is minus 1 plus root 3 आयाटा then z cube is purely there ठीक है अब इधर से देखेंगे z की पार 4 तो अब इस complex number को exponential formula लिख लेंगे इसका modulus तो अपने पास 2 है और complex number ऐसे minus 1 by 2 plus iota root 3 by 2 अगर आप देखेंगे क्या कि ये complex number second quadrant में है अब second quadrant में है तो cos लिख लेंगे 5 pi by 6 sorry cos 2 pi by 3 cos 2 pi by 3 5 pi by 6 इसको हम लिख सकते हैं cos 2 pi by 3 plus iota sin 2 pi by 3 आपको क्या करना होता है एंगल निकालने ये macro minus 1 spawn को macro minus 1 comma root 3 और ये वाला एंगल निकालने ये वाला एंगल निकालनों ये वाली length root 3 हो जाएगी ये वाली length 1 हो जाएगी अगर ये length root 3 और ये length 1 तो ये वाला इंगल कितना हो जाएगा pi by 3 pi में से pi by 3 subtract करेंगे तो ये इसका argument बन जाएगा 2 pi by 3 argument बना दिया अब z की power 4 को आप लिखेंगे 2 e to the power iota 2 pi by 3 तो अब z निकालने के लिए 2 की power 1 by 4 e की power iota 2k pi plus 2 pi by 3 divided by 4 and now we will put k equals to 0 k equals to 1 k equals to 2 k equals to 3 जैसे ही आप k को 0 put करेंगे तो अपने पास आएगा 2 की power 1 by 4 e की power iota pi by 6 फिर k को जब 1 put करेंगे तो अपने पास आएगा 2 की power 1 by 4 e की power iota k को 1 put किया है यनि pi by 2 plus pi by 6 pi by 2 plus pi by 6 मतलब 2 pi by 3 फिर लिखेंगे 2 की power 1 by 4 e की power iota तो इसमें pi by 2 और add करतेंगे pi by 2 add करेंगे तो मतलब pi by 2 इसमें add करेंगे 2 pi by 3 में pi by 2 add करने पर अपने पास बन जाएगा कितना इसमें pi by 2 add करेंगे तो ये 6 LCM 4 pi plus 7 pi by 6 कितना बन जाएगा 7 pi by 6 likewise 2 की power 1 by 4 7 pi by 6 मतलब 210 में 330 गलब 2 e की power iota 11 pi by 6 ये अपने पास बन जाएगा ऐसे करके चार नमबर बन जाएगा अगर इन चार नमबर को आपन प्लोट करें जैसे अपने पास एक रूट आया 2 की power 1 by 4 e की power iota pi by 6 2 की power 1 by 4 e की power iota 2 pi by 3 2 की power 1 by 4 e की power iota 7 pi by 6 and 2 की power 2 की power 1 by 4 e की power iota 11 pi by 6 ये अपने पास नमबर बने इनको अगर मैं complex plane पर ड्रॉट करूँ देखो सबसे पहले पाई by 6 एंगल सबसे पहले कौन से आंगल पाई by 6 ये पाई by 2 rotate हुआ फिर ये पाई by 2 रोटे हूआ फिर ये हून लग कुछ इस ताइप से बन जायेगा अब हमें जो चाहिए हमें क्या चाहिए कि Z represent vertices of square मतलब ये length 2 की power 1 by 4 है ये length भी 2 की power 1 by 4 है तो obviously ये वाली length 2 की power 1 by 4 नहीं होगी ये वाली length root 2 into 2 की power 1 by 4 होगी मतलब कितना होगा 2 की power half plus 1 by 4 मतलब ये length 2 की power 3 by 4 होगी तो Z represent vertices of square बिल्कु ठीक है लेकिन उसकी side जो है 2 की power 3 by 4 होगी 2 की power 1 by 4 नहीं होगी 2 की power 3 by 4 होगी तो question का idea था सबसे पहले question में हमने जो nth root of complex number निकालने बढ़ेंगे nth root of complex number हमने निकाले फिर हमने उनको plot करके देखा हमने उनको क्या करके देखा जैसे ही plot करके देखूँगा तो मेरे को पता चलेगा ये length है देखो जैड अपने पास 2 की power 1 by 4 ईकी पार आयाट आ है पाईटा का पाईबई 6 है है ये वह लिन 2 की power 1 by 4 और पाईबई 2 रोटेट कर रहे हैं क्यों क्योंकि फोर्थ रूट निकाल रहे हैं तो पाईबई 2 रोटेट होगा इधर से देखो के को पुट पुट करumगा खो कि को वन पुट करumगा. एंगल में डिफेरेंगस कितना है का . पॉए नीशिए को पाई तू रोटेट कर रहा है और वही मॉडिलेस बन रहा है 2 की पार 1 लगएफोर. तो a a angle पायोट तो hypertenuous कितना होगा और root 2 है तो ये length root 2 तो ये 2 की पार 1 by 2 plus 2 की पार 1 by 2 2 की पार 3 by 4 हो गया 2 की पार 3 by 4 अपने पास इस square का side हो गया option d will be the right answer